हलो नमस्कार दोस्तों कैसे हैं आप लोग उम्मीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे दोस्तों मैं समीर आप सभी के अपने ही यूटूब चैनल डिजीटल पावर में हार दिक स्वागत करता हूँ फ्रेंस बिहार सरकार के सिक्षवी भाग की तरब से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है यानि जो माधमिक और उच माधमिक भी द्याले में यानि मीडिले स्कूल और हाई स्कूल भी द्यालों में देखें फ्रेंस यहां पे जो 30,000 20 पदों पे जो बहाली होने वाली थी उस बहाली को जो पत्र अंतिम पत्र यानि सेलेक्षन का जो लेटर मिलने वाला था जुन से बढ़कर अब जुलाई हो गया है ठीक फ्रेंस क्या है पूरी अपडेट और क्या कै पड़ेगा आपको अगर आपने भी माध्मिक और उछ माध्मिक में विद्यालों नहीं आबेदन किया हैं जॉब के लिए तो चलिए जानते हैं पूरी जनकारी और आपको पताते हैं आज का पूरी अपडेट तो चलिए सुरू करते हैं आज का वीडियो तो आप देख सकते हैं फ्रेंस यहां पर फिर बदल बदला तीसर सिक्षकों को नियोजोन का सीडूल यह पहली बार नहीं है फ सिट्राइब्यश्रों पप्रेल में इसका उंожет मिलने वाला था उसकी बास जून में अब गुरू बार को को आगे बढ़ा दिया गया है और सिख्षय वहा की तरफ से गुरुबार को साम में मुझ माध्मिक और माध्मिक सिख्षक बहाली के तद दिए फ्रस अंतिम रूप से चैनित अभ्यार्थियों को अब 22 जुलाई से 25 जुलाई के बीच नियोजन पत्र बाटे जाएंगे याइ कई जीलो में कोरोना संकर्म की वजह से यह बात सामने निकल के आ रही है दिए फ्रस वेकेंसी की थोड़ा डिटेर्स हम देख लेते हैं इसमें क्या-क्या बदलावतिया गया है देखिया फ्रस टोटर हाई स्कूलों में 11,919 वेकेंसिया है जिन में देखिया फ्रस 30,020 मादमिक सिक्षक पदोपन निक्ति होने में इनमें 11,919 हाई स्कूल जबकि 18,000 देखिया फ्रस पलस्टू में निक्ति होने माली यानि मादमिक और उंच मादमिक में कुल सीटों की संख्या 30,020 है तो फ्रस ए रहा आज का अपडेट अपडेट कैसा रहा कमेंट बॉक्स मे जरूर बटाएगा अगर वीडियो अच्छे लेगे तो वीडियो का लाइक सांथ इसांथ चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा ताकि इसी तरह का लटेश्ट अपडेट आपको मिलता रहे तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही मिलते हैं फिर किस नेक्स्ट व वाचिन